मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती। क्या मार्केट में स्टॉक्स भी हीरे मोती उगलते हैं? क्या मार्केट में स्टॉक्स भी हीरे मोतियों जैसी रिटर्न देते हैं? Answer is yes, capital letter में वाई ई एस यस। और हमने पिछले अपने वीडियो में ये देखा भी है कि किस तरीके से पिछले 20 वर्षों में स्टॉक्स ने 50 गुना से लेकर के कोई 3000 टाइम्स तक का रिटर्न दिया है, जो कि अपने आप में एक काफी बड़ी बात है। लेकिन साथियों, अक्सर अक्सर लोग यही बोलते हैं कि हमें पिछले कई सालों में कोई खास मुनाफा नहीं हुआ। और यह भी सुनने को मिलता है कि हमारे Portfolio में अच्छे स्टॉक्स की संख्या कम है और जो स्टॉक्स गिर रहे हैं ऐसे स्टॉक्स की संख्या काफी ज्यादा है। और उस पर सोने पे सुहागा कि जो गिरते हुए स्टॉक्स हैं उनमें शेयर्स की संख्या भी काफी ज्यादा है और जो अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं उनमें शेयर्स की संख्या काफी कम है। ऐसा क्यों होता है? तो आज हम इसी विषय पे चर्चा करते हैं। नमस्कार, मैं Dr.Mukesh Kumar, हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला से। साथियों, आज का विषय है falling stocks and blunder of averaging. साथियों, जब भी हम मार्केट में स्टॉक की प्राइसेस को चेक करते हैं, चाहे वो N S E India dot com हो या मनी कंट्रोल डॉट कॉम हो या कोई और साइट, तो आप देखेंगे राइट हैंड साइड में ना हमेशा एक टॉप गेनर्स की लिस्ट रहती है और उसी के साथ साथ टॉप लूजर्स की लिस्ट रहती है। यानी कि ऐसे स्टॉक्स जिसमें कि पॉजिटिव मूवमेंट देखी गई है और उसी के साथ साथ ऐसे स्टॉक्स जिसमें कि गिरावट का दौर देखा गया है। ऐसे कुछ स्टॉक्स जो दो हफ्ते पहले पॉजिटिव मूवमेंट दिखा रहे थे, अब वही स्टॉक्स नेगेटिव मूवमेंट दिखा रहे हैं। साथियों, मार्केट में स्टॉक्स की मूवमेंट ऊपर जाना और उसमें गिरावट होना, ये मार्केट का स्वभाव है, मार्केट की नेचर है। मुझे एक बात याद आ रही है, एक बार ना एक व्यक्ति पहली बार समुंदर देखने गया। जैसे ही वो समुंदर में के पास पहुंचा और नहाने के लिए समुंदर की तरफ बढ़ता है तो एकदम से ऊंची सी लहर उठती है और वो पीछे हट जाता है। फिर कुछ समय के बाद थोड़ी हिम्मत करता है, फिर जैसे ही पानी में पैर रख के थोड़ा सा आगे चलने की कोशिश करता है तो क्या होता है, फिर एक ऊंची सी लहर उठती है और वो फिर पीछे चला जाता है। इस तरीके से वो बार बार जब कर रहा था तो एक व्यक्ति बड़े दूर से देख रहा था उसको, तो उसके पास आया और उसको बोलता है, भाई साहब आप क्या करना चाहते हो? कहते मैं समुद्र में ना नहाना चाहता हूँ। तो बोलते जाओ नहा लो, कौन रोक रहा है? बोलते नहीं, समुद्र में मैं जैसे ही पैर रखता हूँ ना, एकदम से ऊंची सी लहर उठती है और मैं फिर पीछे हट जाता हूँ। तो मैं वेट कर रहा हूँ कि समुद्र में ये जो ऊंची लहरें उठ रही हैं ये कब शांत हो जाएंगी ताकि मैं आराम से नहा सकूं। तो उस, उस व्यक्ति ने उसको बोला, भले मानस, समुंदर में जब तक लहरें हैं तभी तक ही समुंदर समुंदर है। तो साथियों, ऐसा ही हमारा मार्केट का स्वभाव है, मार्केट की नेचर है। मार्केट में स्टॉक्स का ऊपर जाना और स्टॉक्स का नीचे आना, ये मार्केट की एक अपनी नेचर है। तो उसके बारे में बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होने का। तो जैसे हमने पिछली बार बढ़ते ऐसे स्टॉक्स की मूवमेंट देखी थी जिसमें लगातार स्टॉक्स बढ़ रहे थे, उनकी वैल्यू बढ़ रही थी। आज उसी कड़ी में हम कुछ ऐसे स्टॉक्स चुनते हैं जिसमें कि गिरावट का दौर देखा गया है और लगातार वो स्टॉक्स गिरते चले गए, गिरते चले गए। चलिए साथियों, तो इसी कड़ी में हम सबसे पहले एक स्टॉक लेते हैं, यस बैंक। यस बैंक जाना माना स्टॉक है और पिछले कुछ समय में इसमें काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। तो हम देख रहे हैं साथियों, यस बैंक का जो प्राइस था जी, in the year 2014 its price was around 50 rupees, 50-60 rupees के आसपास प्राइस था।
हम्म फिफ्टी रुपीज़ के आसपास प्राइस था जी इसका 2013 में। ठीक, 2013 से जब इसका प्राइस बढ़ता बढ़ता ये 172 गया, 172 से फिर थोड़ा सा बराबर सा रहा और फिर बढ़ते बढ़ते इसका प्राइस कहाँ पहुँच गया जी, लगभग चार सौ रुपये के आसपास पहुँच गया। बहुत अच्छी बात है, राइट जी। सो यहाँ से यहाँ तक ये स्टॉक ऊपर की तरफ गया। उसके बाद इस स्टॉक में ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरीके की मूवमेंट रही और फिर आप देखिए उसके बाद फिर ये जो इसने स्टॉक ने मूवमेंट शुरू करी और ये लगातार बढ़ता ही चला गया और इसने काफ़ी अच्छी मूव दी है। पचास रुपए से ये स्टॉक चार सौ रुपये पहुंच गया है। कितने टाइम में जी, लगभग चार साल के पीरियड में। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा स्टॉक रहा है। लेकिन लेकिन अब आप देख रहे हैं चार सौ रुपये का प्राइस टच करने के बाद इस स्टॉक ने क्या किया जी, एक नीचे की तरफ की जर्नी शुरू कर दी। ठीक है जी। अब देखिए आप, यहां से ये स्टॉक यहां पहुंच गया, चार सौ रुपये से ये स्टॉक पहुंच गया जी वन सेवेंटी वन एटी तक। कितने टाइम में, दो हज़ार टू जीरो वन एट, आठवां महीना, नौ, एक महीने के अंदर अंदर इसमें चार सौ रुपये से दो सौ से भी नीचे चला गया। ठीक है जी। अब जो लोग सबसे बड़ी गलती करते हैं वो क्या करते हैं कि चार सौ रुपये से स्टॉक दो सौ रुपये पहुंचा ना, बोलते हो फिफ्टी परसेंट का डाउनफॉल आया है, अब इसमें स्टॉक उठाना चाहिए, इसमें Averaging करनी चाहिए। बस यहीं से शुरू होती है बुरी तरह से ऐसी एक्टिविटी जिसमें कि आप की संख्या बढ़ती जाती है और नुकसान इतना ज़्यादा हो जाता है कि आप उस स्टॉक से बाहर आने में भी आपको सोचना पड़ता है। चलिए अब आप देख रहे हैं ना, यहाँ से थोड़ा सा इसने ऊपर गया है और उसके बाद जो इसने जर्नी शुरू की जी, इस पॉइंट से आप देख रहे हैं कि यहाँ कहाँ पहुँच गया, ये यहाँ आ गया जी, राइट। सो चार सौ रुपये से ये स्टॉक गिरता गिरता कहाँ पहुँच गया है जी, चालीस रुपये पे। कितने टाइम में? एक साल के अंदर अंदर। सो अब क्या किया लोगों ने, चार सौ रुपये वाले दो सौ पे बाय किया, फिर दो सौ से सौ रुपये पे बाय किया, सौ रुपये से पचास रुपये, बोलो ये तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लेनी शुरू कर दो, और गिरते गिरते चार सौ से पचास रुपये पहुंच गया, राइट जी। सो क्या करने का, जब भी कोई स्टॉक नीचे की तरफ जाना शुरू कर देता है तो उसमें कभी भी Averaging नहीं करनी। कोई भी आपका स्टॉक कितना भी अच्छा स्टॉक क्यों ना हो, ऐसी ऐसी बीच में मूवमेंट आती हैं जबकि वो बुरी तरह से गिर जाता है, राइट जी। यहाँ से देखें, यहाँ से कितना अच्छा चल रहा है मूव ऊपर, जैसे जैसे ये ऊपर जा रहा है इसमें हम Averaging तो नहीं बोलते, जब जब मौका मिलता है ना हम क्वांटिटी को बढ़ाना शुरू कर देते हैं, बढ़ाते रहते हैं। लेकिन जब नीचे गिरना शुरू कर देता है तब इसमें Averaging नहीं करनी और यहाँ से इस स्टॉक से धीरे धीरे क्वांटिटी को कम करते हुए बाहर निकल जाने का। जो स्टॉक हीरे मोतियों की तरह चला होता है ऐसे स्टॉक्स को ही हम क्या करते हैं, सजा के रखते हैं, और जो स्टॉक कोयला बन जाता है उसको निकाल देते हैं। ड्राइंग रूम में भी अच्छी अच्छी चीजें सजाते हैं ना आप, ऐसे ही आपको Portfolio में भी क्या करना है, अच्छी अच्छी चीजों की सजावट करनी है, उनकी क्वांटिटी को बढ़ाना है, और जब ये नीचे की तरफ जा रहे हैं तो क्या करना है, उनको छोड़ना ही बेहतर होता है, राइट जी। सो चलिए अब इसी कड़ी में एक और स्टॉक लेते हैं, बहुत ही जाना माना स्टॉक, जेपी एसोसिएट। ये भी अपने टाइम का बहुत ही अच्छा जाना माना स्टॉक रहा है, लेकिन पिछले कुछ सालों में इसमें बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। देखिए साथियों, ये स्टॉक भी क्या किया इसने, इसने भी इसी तरीके की राइट जी, देखें फिर ये यहाँ से स्टॉक थोड़ा सा नीचे गिरा जी, हल्का सा नीचे आया है, कोई बात नहीं। और फिर इसके बाद ये स्टॉक यहाँ से जो बढ़ना शुरू किया तो कहाँ पहुंच गया जी, यहाँ पहुंच गया। बहुत अच्छी बात है। इस स्टॉक ने जर्नी शुरू करी जी बारह तेरह रुपए से टू जीरो जीरो फोर में और टू जीरो जीरो एट में चार साल में पंद्रह बीस रुपए से ये स्टॉक तीन सौ रुपये पे पहुंच गया है। लगभग अठारह बीस गुना की रिटर्न दी है स्टॉक ने सिर्फ दो सालों में। बहुत अच्छी बात है। ठीक है जी, आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं, ऐसे कर लीजिए, बहुत अच्छा लगेगा। अब आप देखिए कि जो इस जब इस स्टॉक ने नीचे गिरना शुरू किया तो क्या किया जी, तीन सौ बीस रुपए से ये गिर के कहाँ पहुंच गया जी, तीन सौ बीस रुपए से गिरता हुआ ये स्टॉक एक सौ चालीस रुपए पे पहुंच गया, आधे से भी काफी ज्यादा नीचे चला गया है जी। कितने टाइम में, दो हज़ार सात और ये आ गया है दो हज़ार आठ, दो तीन महीने के अंदर ही अंदर इस स्टॉक ने आधे से ज्यादा गिरावट देख ली है। तो क्या करना है, यहां से जब ये स्टॉक यहां आया तो हमें इस बीच में जब इतनी ज्यादा गिरावट होती तो कहीं ना कहीं निकलने की कोशिश करनी है। लेकिन क्या हुआ, नहीं करा। और क्या गलती करी जी कि अच्छा तो ये स्टॉक यहाँ पहुंच गया है, अब इसमें ऐसा करते हैं कुछ और बाइंग कर लेते हैं, बस। ये आप देख लीजिएगा जी क्या किया स्टॉक ने, तीन सौ बीस से एक सौ चालीस दो तीन महीने के अंदर अंदर। अब लोगों ने वही सेम गलती, तीन सौ दो सौ आया फिर एवरेज कर ली, सौ रुपये एक सौ तीस आया फिर एवरेज करी, थोड़ा सा बढ़ा खुश हो गए, फिर उसके बाद तो गिरता ही चला गया। फिर कोई सौ पे एवरेज कर रहे हैं, अस्सी पे कर रहे हैं, सत्तर पे कर रहे हैं, करते करते छत्तीस रुपए का प्राइस देखा। राइट जी। सो क्या हुआ आप देख रहे हैं ना, जब ये स्टॉक यहाँ से इधर की मूवमेंट कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, हम यहाँ पे इसमें we will stay invested in such type of stocks. जब ये ऊपर की तरफ जा रहा है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब इस स्टॉक ने नीचे की तरफ की जर्नी शुरू कर दी तो हमें क्या करना है, इस स्टॉक से निकलने के तरीके ढूँढने हैं, हमें इस स्टॉक में नहीं बने रहना। राइट जी। चलिए इसी कड़ी में एक और स्टॉक बहुत ही जाना माना, अपने टाइम का बहुत जबरदस्त कंपनी रही है, कौन सी जी? रिलायंस कम्युनिकेशन। एक टाइम था कि इन्होंने सबसे सस्ती एसटीडी प्रोवाइड की थी। ये बोलते थे धीरू भाई अंबानी का सपना था कि पंद्रह पैसे का पोस्ट कार्ड होता है ना, तो पंद्रह पैसे में ऑल ओवर इंडिया मैं एसटीडी प्रोवाइड करूंगा। और एक टाइम था कि हर आदमी रिलायंस का कनेक्शन जरूर रखता था अपने पास। उसके अलावा भले ही उसके पास कोई और भी कनेक्शन हो, चाहे एयरटेल है या बीएसएनएल है, लेकिन एक मोबाइल रिलायंस का भी होता था। कई दफ़ा तो लोग सिर्फ एसटीडी करने के लिए ही रिलायंस का मोबाइल यूज़ करते थे। तो आप देख रहे हैं रिलायंस का प्राइस था जी दो सौ रुपये के आसपास इन the year 2006। यहाँ से ये स्टॉक बढ़ा और बढ़ता बढ़ता जी ये पहुंच गया है आठ सौ रुपये में। दो साल के अंदर अंदर दो सौ रुपये से आठ सौ रुपये, लगभग चार गुना प्राइस बढ़ गया है। बहुत ज़बरदस्त मूवमेंट है, यहाँ से यहाँ गया, ठीक है जी। फिर उसके बाद फिर नीचे आया थोड़ा सा, फिर उसके बाद फिर आप देख रहे हैं फिर जो इसने जर्नी शुरू की और बढ़ता हुआ ये आठ सौ रुपये पे पहुंच गया। ठीक है जी। अब आप देखिए बहुत अच्छी बात है, स्टॉक बढ़ रहा है, हमें खुश होना चाहिए, ठीक है। Will stay invested. उसके बाद थोड़ा बहुत नीचे गिरा, कुछ क्वांटिटी और ले सकते हैं जब भी मौका मिला, लेकिन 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 अब आप देखिए कि क्या हुआ स्टॉक में। आठ सौ रुपये के बाद इस स्टॉक ने गिरावट का दौर शुरू किया और जस्ट कितनी देर में जी, आठ से हाँ तीन महीने में आठ सौ रुपये से इसका प्राइस हो गया जी चार सौ बयासी रुपये। सो लगभग आधे के आसपास पहुंच गया स्टॉक, कितने, दो तीन महीने में। सेम स्टोरी है जैसी आपकी यस बैंक की थी, फिर हल्का सा ऊपर गया, ठीक है जी। फिर उसके बाद क्या किया जिसने, बस फिर तो इसने नीचे की तरफ की जर्नी शुरू कर दी और ये एक सौ छब्बीस रुपये पे पहुंच गया, ठीक है जी। तो क्या देखा आपने, स्टॉक ने जर्नी शुरू करी दो सौ रुपये से, बढ़ता गया, बहुत अच्छी बात है, आठ सौ रुपये तक पहुंचा। लेकिन जब इसने नीचे की जर्नी शुरू कर दी तो हमें इस स्टॉक से निकल जाना है। नहीं भी निकल पाए तो एक चीज का ध्यान रखिए, हमेशा कभी भी आपने ऐसे स्टॉक्स में क्या नहीं करने का जी, Averaging नहीं करनी। Averaging करी तो you will be finished, right. इस तरीके की मूवमेंट चल रही है, ऊपर की तरफ जा रहा है, बहुत अच्छी बात है, we should be happy. लेकिन जब ये नीचे आना शुरू हो गया तो हमें इससे निकलने के तरीके ढूंढने हैं। You have to exit from that stock. और जिस दिन आप ऐसे स्टॉक से एग्जिट करने की कला सीख जाएंगे, you will be always in positive movement. आपके पास सभी स्टॉक्स पॉजिटिव वाले होंगे और आप अच्छी खासी अर्निंग, अच्छा खासा प्रॉफिट मार्केट से बना पाएंगे। और ऐसा नहीं होता, आप देख रहे हैं ना, अच्छे अच्छे स्टॉक्स थे, पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रहे थे, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब उन्होंने किसी ना किसी कारण से, किसी ना किसी वजह से, उन कारणों को हमें नहीं ढूंढना, क्योंकि हमें तो ऐसे स्टॉक्स ढूंढने हैं जो कि Performing Stocks हैं, अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, उसी में इन्वेस्ट करना है। मुनव्वर राना का एक वो शेर है ना कि बुलंदी देर तक की शख्स के हिस्से में रहती है, बुलंदी देर तक के शख्स के हिस्से में रहती है और बहुत ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है। देख रहे हैं ना, तो ऊपर जा रहे हैं स्टॉक, अच्छी बात है, लेकिन जब वो नीचे चल पड़े तो वहां से निकल जाने का, राइट जी। सो आज आपको हमने कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स दिखाए जो कि जिन स्टॉक्स में पॉजिटिव मूवमेंट भी रही, लेकिन उसके साथ साथ कुछ समय के बाद वो स्टॉक्स बुरी तरह से गिरे और गिरते गिरते स्टॉक्स बिल्कुल ख़त्म ही हो गए। यस बैंक भी पंद्रह सोलह रुपये पे पहुंच गया चार सौ रुपये से, जेपी एसोसिएट भी तीन सौ रुपये से तीन चार पाँच रुपये पे पहुंच गया है।
रिलायंस कम्युनिकेशन का भी यही हाल है। आप बीच में थोड़ा बहुत बढ़ा था, लेकिन आप देखेंगे कि अब जो है ये स्टॉक कहाँ पहुँच गए, दो चार पाँच छः रुपये। सो ये ऐसे स्टॉक्स की ऐसी कहानी रहती है। तो हमें जब स्टॉक्स गिर रहे हैं तो किस तरीके से मूव करना है इसके बारे में तो हम चर्चा करेंगे डिटेल में बाद में, लेकिन अभी सिर्फ इतना ही कि ऐसे स्टॉक्स में Averaging नहीं करनी। बाइंग हमेशा जब स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है तभी करनी है, right ji. So thank you, that's all for today. आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.